झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के तत्वाधान में आज महत्वपूर्ण बैठक का आयोजन किया गया है। बैठक की अध्यक्षता प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने की है, जिसमें कांग्रेस के नेता, जिला अध्यक्ष, अग्रणी मोर्चा संगठन और विभिन्न प्रकोष्ठों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया है। मुख्य अतिथि के रूप में प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर उपस्थित थे। उन्होंने कहा कि झारखंड विधानसभा चुनाव सिर पर है और हमें इस चुनाव में अपनी पूरी ताकत झोंकनी होगी। प्रमंडल और जिला स्तर पर चुनावी गतिविधियां और कार्यक्रमों को लगातार जारी रखना होगा ताकि जनता के बीच सरकार द्वारा किए गए कामों का व्यापक प्रचार प्रसार हो सके। उन्होंने महागठबंधन की सरकार की उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाने पर जोर दिया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने कहा कि कांग्रेस आलाकमान द्वारा सौंपे गए जिम्मेदारी को मिलकर पूरा करना है। उन्होंने बताया कि आगामी कार्यक्रमों के तहत छब्बीस अगस्त से तीस अगस्त तक RAMGAR, HAZARIBAG, चतरा, लातेहार, पलामू, गढ़वा, लोहरदगा और कोल्हान प्रमंडल में जिला, प्रखंड, मंडल, पंचायत के नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ संवाद किया जाएगा। इसके साथ ही महागठबंधन की सरकार की विभिन्न योजनाओं जैसे किसान ऋण माफी, जे पी एस सी परीक्षा और वृद्धावस्था पेंशन की उम्र सीमा में बदलाव की जानकारी जन जन तक पहुंचाई जाएगी। कांग्रेस विधायक दल के नेता डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने विपक्षी दलों पर निशाना साधते हुए कहा कि वे जन सरोकार के मुद्दों से जनता का ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने संगठन की ताकत और जनता के बीच सही सूचनाएं पहुंचाने पर जोर दिया है।
भेज दिया जाए
पारा टीचर के साथ
वार्ता के लिए। और सर जैसे अध्यक्ष जी तीस को मेरे यहाँ आ रहे हैं, शायद मैं तीस को ना पहुँच पाऊँ, मैं अध्यक्ष जी को पहले भी बता चुका हूँ।
बाकी लोग तो आगे बढ़ाएंगे ना
जी जी,
और लोग आएंगे ना
आप बाकियों को
मैं तीस या इकतीस को भी आ पा रहा हूँ, तो मैं जानकारी दे दे रहा हूँ सर।
भाई बढ़ा देंगे और क्या, आप रहिएगा बहन, आप वहाँ चुनाव लड़िएगा आप।